टीवी का लुख प्रेश शो अनुपमा इन दिनों दर्शगों की पहली पसंद बनावा है टीयारपी के मामले में भी ये शो नंबर वन पर चला आ रहा है वही शो की किरदारों की दमदार एक्टिंग से इसे घर-घर में पहचान मिल गई तो दोस्तो आज अम आपको के पसंद दिदा शो अनुपमा की स्टार कास की फीज बताएंगे तो आएए जानते हैं इस शो की किरदार को एक दिन में कितनी फीज मिलती है नमबर एक पर है रुपाली गांगुली अनुपमा में रुपाली गंगुली लीड रोल में है शो में अनुपमा का किरदार निभाने वाली रुपाली अपने किरदार से घर घर में फेमस हो गई है टीवी सीरिल अनुपमा के एक एपिसोड के लिए रुपाली साहट हजार रुपे फीस लेती है लिस में अगला नंबर है सुधानशू पांडे का शो में अनुपमा के पती वनराज का किरदार सुधानशू पांडे प्ले कर रहे हैं सुधानशू का किरदार कुछ लोगों को गुस्सा दिलाता है लेकिन यही तो उनकी किरदार की सपलता है वैसे अपने इस एक्टिंग के लिए सुधान शू पर एपिसोड पचास हजार रुपे चार्ज करते हैं लिस में अगला नंबर है मदलसा शर्मा का शो में काफ्या का रोड प्ले कर रही मदलसा नेगेटिव किर्दार को काफ्य अच्छे से निभा रही है वही पर एपिसोड के लिए मदलसा 30,000 रुपे चार्ज करती है वैसे आपको बता दे मदलसा शर्मा बॉलिवर एक्टर मिथन चक्रवर्ती की पगू है लिस में अगला नंबर है पारस कलनावत का वनराज और अनुपमा के चोटे बेटे समर शाह का रूल पारस प्ले कर रहे हैं पारस ने अपनी क्यूट सी छवी से शो की फीमेल फैंस का दिल बखुवी जीता है वही पर एपिसोड के लिए पारस 35,000 रुपे चार्ज करते हैं लिस में अगला नंबर है आशिश महरोत्रा का शो में अनुपमा और वनराज के बड़े बेटे पारितो शाह का रोल एक्टर आशिश महरोत्रा प्ले कर रहे हैं आशिश को पर एपिसोड के लिए 33,000 रुपे फीज दी जाती है लिस में अगला नंबर है मुसकान बामने का शो में अनुपमा और वनराज की इकलोती बेटी का किरदार एक्टरिस मुसकान बामने निभा रही है शो में मुसकान पाकिश शाह की रुपे नजार आ रही है और पर एपिसोड के लिए मुसकान 27,000 रुपे लेती है लिस में अगला नंबर है नीदी शाह का अनुपमा की बड़ी बहु किंजल शाह का किरदार एक्टरिस नीदी शाह निभा रही है दर शक नीदी के पॉजिट्व किरदार को काफी पसंद करते हैं वहे पर एपिसोड के लिए नीदी 32,000 रुपे चार्ज करती है अगला नंबर है अंगा बोसले का शो में अनुपमा की चोटे बेटी समर्शाह की गर्फरन का किरदार अंगा बोसले निभा रही है अंगा इस शो के हर एक एपिसोड के लिए 26,000 रुपे चार्ज करती है लिस में अगला नंबर है तसनीम शेक का शो में राकी दवे का किरदार पॉपुलर एक प्रिस तस्मीन शेक निभा रही है राकी दवे की चाल अनुपमा को काफी परिशान रखती है और इस नेगेटिव किरदार को निभाने के लिए तस्निम 26,000 रुपे पर एपिसोड चार्ज करती है लिस में अगला नंबर है अलपना बूच का शो में बा यानि कि वनराज शा की मा का किरदार अलपना बूच निभा रही है और अनुपमा की कड़क सास बननी के लिए अलपना जी पर एपिसोड 22,000 रुपे चार्ज कर रही है लिस में अगला नंबर है अर्विन वैदिका शो में हस्मुकलल शाह का किरदार अर्विन जी निभा रहे है और वो अपने इस पॉजिट्व रोल के लिए पर एपिसोड 25,000 रुपे चार्ज कर रहे है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही आपको मारा आज का ये वीडियो कैसा लगा अपने राय हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और विलेटिस अपडेट्स के लिए सस्क्राइब करें गजब खबरे